नमस्ते दोस्तों आप सब्सक्राइब को सब्सक्राइब नहीं किया है जदी सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसी और टेक्निकल वीडियो के लिए आईए शुरू करते हैं क ein complaint अकरेल की विए वीके लिंया अपर स​ाइब नहीं वेसी ऐसी तो जहीं किया है और पार ट्रीव सब्सक्राइब कर दो चुछोड़ा हिसं के बाद्ना इसे पाल को सब्सक्राइब अई और चोलता हैं ब्राउजर खोलना है ब्राउजर खोलने के बाद हम Google खोल देंगे और Google में हम टाइप करेंगे GOO GLE और यहां पर Google Link Shortener का आपको लिंक मिल जाएगा जल्दी से और यहां पर फिर आपको जो पर फार्स्ट लिंक है वहां पर आपको क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एगरी साथ पेज डिवेगा करने अपर पिक करेंगा और यहां पर बिंगे उसको क्विशान देवाटé CTRL भी दबा के मैं यहां पर Link Shortend Link URL पर क्लिक करूँगा तो यहां पर आपको एक ऐसा Window open होके जाएगा और यहां पर आपको Copy option मिल जाएगा यह है आपका नया Link यह आपका नया Link और यहां पर यह जो होगा है इसको भी मैं दबाऊंगा तो यहां पर एक short copy URL copied लिख के आ जाएगा यहां पर मैं done पर click करूँगा done पर click करने पाद आपका link shortened हो गया है यह बहुत ही आसान है और आप मैं एक नया web page खुलूँगा blank web page और यहां पर link box से वहां पर मैं control V दबाऊँगा तो यह चोटा सा link open हो जागा फिर मैं enter पर click करूँगा तो जल्दी जल्दी यही वही web page खुल के आ जाएगा यहां पर यह बाला web page और यहां पर same web page सिर्फ link छोड़ा था यह बहुत ही आसान हो चोटा सा एक trick है जो आपको links को बहुत आसानी से simplify कर देगा आप यहां पर search कीजिए Google link shortner या भी वीडियो के description में देख लीजिए आप वहां पर पहुंच जाएंगे यह था Google link shortner आप चलते हैं फिर से camera की और वहीं पर मैं आपको बाकी के details दे देता हूं आए दोस्तों आज मैंने आप लोगों को दिखा दिया कैसे आप अपने कि आप उनको याद कर सकी आगे रगों को काई उनको share करना हो या भी description में डालना हो तो आप उसो कर सके यह कापी आप यह आपकी काम आएगा तो यह स्तेवाल की जिए और आज के लिए बस इतना ही फिर बिंदिंगे आगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन and always keeps my good bye and please subscribe तो मैचेने टेक्पस्ट.